हमें ये प्रूव करना है, हम एल एच एस सॉल्व करते हैं। यहाँ पे मैं sine A plus cosec A का होल स्क्वायर को एक्सपैंड करता हूँ, ऐसे ही इसको एक्सपैंड करते हैं। ये आ जाएगा sine square A plus cosec square A plus two into sine A cosec A. ऐसे ही यहाँ cos A plus sec A हो जाएगा cos square A plus sec square A plus two into cos A into sec A. अब कोसेक होता है वन बाय साइन, ऐसे ही सेक होता है one by cos. Sine A और साइन ए कैंसिल हो जाएगा, कॉस ए और कॉस ए कैंसिल हो जाएगा, बचेगा मेरे पास ये टर्म। अब हमें यहाँ पे टैन और कॉट की टर्म में लेके आना है, तो मैं यहाँ पे दो प्रॉपर्टी अप्लाई करता हूँ। एक तो कोसेक स्क्वायर वाली equal to one plus cot square, तो मेरा कॉट आ जाएगा वहाँ से। एक सेक स्क्वायर वाली जो कि होता है वन प्लस टेन स्क्वायर है, वहाँ से टैन आ जाएगा। ये साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर मेरा वन हो जाएगा क्योंकि इनका सम वन होता है। देखते हैं हम इसे, ये कुछ मेरा ऐसा आ गया। मैं यहाँ पे कॉट स्क्वायर को अलग, टैन स्क्वायर को अलग, बाकी चीज़ों को अलग कर देता हूँ। साइन स्क्वायर और कॉस स्क्वायर को इकट्ठे कर देते हैं, sine square plus cos square एक साथ। जो सारे नंबर्स हैं यहाँ से वन और टू, वन प्लस टू, यहाँ से टू और यहाँ से वन, वन प्लस टू एक साथ, ये कुछ ऐसा आ गया। अब sine square plus cos square one होता है तो यहाँ वन आ गया, ये वैल्यू आएगी मेरी सिक्स, वन प्लस सिक्स होता है सेवन, तो ये आ गया seven plus cot square plus tan square. ये मेरे आर एच एस के इक्वल है, यानी मेरा एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ गए। यही प्रूव करना था हमें, हेंस प्रूव।